Hello and welcome back to SN Badminton Academy मेरा नाम है भवे महाजन तो आज मैं आपको बताऊँगा कि आप अपने badminton के reflexes कैसे improve कर सकते हैं जैसा कि आप सब को पता ही होगा कि badminton में reflexes कितने important होते हैं खास कर कि badminton doubles में तो doubles में जो भी player आगे खड़ा होता है या net पे जो खेल रहा होता है तो लिए आज मैं आपको कुछ ऐसी exercises बताऊँगा जिनको आप घर पर ही करके अपने badminton reflexes को improve कर सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो चलिए अब हम देखते हैं फर्स exercise क्या होगी तो इस exercise को perform करने के लिए आपको एक partner की और दो balls की जरूरत पड़ीगी तो इसमें आपके और आपकी partner की position जो होगी वो आपने सामने आपकी face to face होगी उसमें आपको क्या करना है आपके partner जो होगा वो आपको ball किसी भी direction में थुरू करेगा और आपको वो ball को अपने playing hand से पकड़ने जैसे मैं right handed player हूँ तो मैं आपने right hand से ball पकड़ूँगा अगर आप left handed player है तो आप अपने left hand से ball को पकड़ेंगे और इसमें आपको बस यह ध्यान रखना है कि आप जो वो ball catch करेंगे वो आपको partner को एक दम straight देना है और आपका partner आपको किसी भी direction में दे सकता है आप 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 तो तो चलिए अब देखता है second exercise क्या होगी reflexism prove करने के लिए तो इस exercise को परफॉर्म करने के लिए आपको एक पार्टनर की और एक बाल की जरुएँगी इसमें आपके और आपकी पार्टनर की जो पॉजीशन होगी उसमें क्या होगा आपकी जो बैक होगी वो आपके है ऐसे ही आपको यह प्राक्टिस करने है अपने बैडमेंटर ने फ्लेक्सिस इंप्रूफ करने के लिए तो आज की हमारी यह वीडियो यहीं एंड होती है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें for more amazing tutorials और अगर आपको हमारे चैनल से कोई भी queries हो या आपको कोई भी topic पर कोई वीडियो चाहिए हो तो हमें आप नीचे comment section में भी बता सकते हैं और अगर आपको हमारे चैनल के behind the scenes देखने हो या फिर हमारे चैनल की training videos देखने हो तो आप हमारे नीचे दिएगा Instagram handle पर भी follow कर सकते हैं Thanks